Hello friends, CBC World Class 12 Examination को लेका सबसे बड़ी खवर निकल के सामने आ रही है CBC World Class 12 Examination को लेका सबसे वड़ा ट्वीट रमेश पोखरियाल सिख्षाम मंतरी के तरब से आया है यानि Class 12 Examination को लेकर कैंसलेशन को लेका सबसे बड़ी ट्वीट निकल के सामने आ गई है यानि देश के शिक्सा मंत्री रमेश पोख्रियाल जी के तरब से वहीं बात करें डिने के अंकर सुधी चौधी जो है डिने में के क्लास 12 ऑग्जामिशन को लेकर क्या कहते है यानि की बात करें तो CVC Board Class 12 Examination को लेकर DNA क्या कहता है DNA की रिपोर्ट क्या कहती है तो सबसे पहले देखिए रमेश पोखरियाल जी के जो मीटिंग आई है उसको लेकर सबसे बड़ी जनकारी उनों ने दी है मंतराले के तरब से ट्वीट की गई है Ministry of Education तो यह ट्वीट आप लोग देख लीजिए इस ट्वीट में जो है 17 तारी को मीटिंग होने है हाई लेवल मीटिंग होने है यह आप लोग को के आल्रेडी पता है लेकिन जो मीटिंग होने वाली है उसकी टाइमिंग जो है 11 एम बताई गई है यानि सुवा 11 बजे ही मोर्निंग में आपकी मीटिंग होगी है उसके बाद इविनिंग में क्लास 12 एक्जामिशन को लेकर फैसले आ सकते हैं सबसे पहले देख लिए अपके पता है कि क्लास 12 एक्जामिशन को लेकर 10 के कैंसलेशन के समय ये कहा गया था कि पहले कोविट पे जो है सिच्वेशन पे रिविव की जाएगी उसके बाद 12 पे फैसले किये जाएगे तो कल जो है फाइनल फैसले होने है जिसमें जो है कोविट पे जो सिच्वेशन है उस पर भी जो है review किया जाना है तो meeting में highlighted जो है ये बात जो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है ये साब सब पढ़िये दो objective meeting is to review the COVID-19 situation उसके बाद जो है आपके education मेंस्टर जी और भी कई सारी बातों पर topics पर बात करेंगे लेकिन class 12 examination को लेकर जो है COVID-19 situation जो है वो कल ही review को लेकर final review की जाएगी class 12 examination को लेकर वहीं DNA कैंकर सुधी चौधी का भी कहना है कि class 12 examination को लेकर cancellation के जो decision है वो 17 माई को ही होंगे क्योंकि आपके source जह है education experts जो है लगतार ये clear कर चुके हैं पर 100 पे और वहीं आपके देश के शिक्षा मंत्री रमेश पोक्रि cancellation को लेकर तो यहां पर देखिए source क्या कहते है education minister को लेकर जो है पर 100 पे DNA की report क्या कहते है source that education minister might to take a final decision regarding the cancellation of class 12 examination on 17 माई याने की बात करें तो आज से 24 गंटे से भी कम समय है आपके पास तो मैं भी आपको यहीं कह रहा हूं कि cvc vote पर 100 पे pressure बनाने के लिए government पे pressure बनाने के ल तो 17 माई सुवा 11 बजे meeting होनी है उसके meeting के एक से देड़ घंटे बाद ही है clear होना सुरू हो जाएगा class 12 examination को लेकर यानि कि उमीद है कि at the pipe यानि 5 पीम से पहले ही आपके education master जी है आपके live आकर class 12 examination को लेकर कुछ बड़ी बाते जो है बोल सकते हैं तो इसको लेकर लगतार हम बने वहें friends वहीं फिलाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तों वीडियो चली तो वीडियो को लाइक कर देजिगा जहीं लेकिन वीडियो को खतम कर लेकिन से पहले अलो बच्चों आपने पूरी साल एक्जाम्स की तियारी की है तो आप बगता आ यह पता लगानी का कि आपक इसकी इसकी इन्रॉल्मेंट कैसे करना है सिंप्ली डिस्क्रिप्स में मैंने लिंक दिया है वहां से जाके आप इंडिया के तमाम बच्चों के सामने कहां स्टेंड करते हैं आपको करवाता रहता है नेगटीम स्कोरिंग होगी हिंदी एंगलिस लेंगवेज में आप टेस्ट में दे सकते हैं और टेस्ट के बाद डिटेल बीडियो सॉलिशन आपको करवाने वाले हैं पूरी तरीके से मल्टिपल चोईस बेस कोसें आने वाले है जहां पर आगर कोड के मातिम से आप फ्री में जो है जो है नहीं हो सकते हैं लागतार स्क्रीन पर आपका जो कोड है फ्लेस हो रहा है तो जल्दी साहिए अभी से इंडॉल कर लीजिए